दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah. Bihar Shikshak Bharti में CTET में किसको कितना मार्क्स चाहिए, इस पर काफी ज्यादा क्वेश्चंस आप लोगों ने पूछा है और उसका रीजन ये है कि जो bihar shikshak bharti का जो पूरा तरीके से नोटिफिकेशन आया है उस एडवर्टीजमेंट में कहीं पे भी कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, है ना। सिर्फ लिखा हुआ है कि आपका सीटेट या बीटेट पेपर वन क्वालिफाइड होना चाहिए। अब आपको अगर याद होगा, ऑब्वियसली आप सब लोग को पता ही होगा कि बिहार में जो मान्य होता है मार्क्स वो सेंट्रल से थोड़ा अलग है। क्या क्या अलग है आप लोग को पता होगा, जो नियोजन में अभी तक चल रहा था और उसका एक डॉक्यूमेंट भी है, जिस डॉक्यूमेंट दो हज़ार उन्नीस में वो डॉक्यूमेंट भी जारी हुआ था, वो भी मेरे पास है। तो वो उसमें क्लियर मेंशन था और आप लोगों में से कई लोगों ने ज्वाइन भी किया था। अंतर यही था कि जो जनरल फीमेल है जिसको सीटेट नब्बे नंबर पे सर्टिफिकेट देता है, लेकिन बिहार में बयासी नंबर पे ही उनकी ज्वाइनिंग हो गई थी या बिहार में अप्लीकेबल था। और अगर आप देखिएगा S C S T P H candidate के लिए तो उनके लिए पचहत्तर नंबर था और इनको भी मार्कशीट ही बस मिलता है, सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। अगर पचहत्तर नंबर मतलब बेरासी से कम है तो, क्योंकि सीटेट तो इनको भी बेरासी नंबर पे रखता है, तो पचहत्तर नंबर पे जो है इनको ज्वाइनिंग जो है मिल जाती थी या इनको अप्लीकेबल माना जाता था। ओबीसी का कोई ये नहीं था, ओबीसी का एज it is है, उसमें कोई चेंजेस नहीं था बिहार में। तो अब यहां पर हाँ, तो मेन जो देखने की बात है कि अब यहां पर इसमें क्या होगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि क्योंकि bihar shikshak bharti में आप भी जानते हैं एडवर्टीजमेंट में ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो क्लियर नहीं है, उसी परिप्रेक्ष्य में यह भी क्लियर नहीं है, ठीक है, जो कि नियोजन में बेसिकली चला आ रहा था। तो कल जो है, कल सचिवालय में ये एक जाके संघ के द्वारा, जो शिक्षक संघ है बिहार में, उन लोगों के द्वारा ये एक दिया गया है एप्लीकेशन कि आप जाके bihar shikshak bharti के एडवर्टीजमेंट में क्लियर करिए। आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे एडवर्टीजमेंट में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो अभी क्लियर नहीं हुई है, कुछ चीजें तो बहुत ही कंफ्यूजिंग है, तो उसमें एक ये भी चीजें रही है, क्योंकि अगर सीधा लिख देता कि हम कितना पे मानेंगे सीटेट पेपर वन तो क्लियर हो जाता, लेकिन सीटेट पेपर वन का तो वहां पे कुछ जिक्र ही नहीं है। तो ये बात बोली गई है, मांगी गई है कि आपका क्या स्टैंड है, सीटेट पेपर वन पास आप किसको मान रहे हैं, किस कैटेगरी में कितने नंबर पे। इसके लिए कल एक यहां पर जो है रिक्वेस्ट किया गया है संघ के द्वारा, क्योंकि इस पर कोई जानकारी नहीं थी। अगर इसको आप एक जेनरिक तौर पर, प्रैक्टिकल तौर पर सोचेंगे तो अभी तक बिहार में पिछले कई वर्षों से यही वाला चलता आ रहा था। इसके पक्ष में अगर आप सोचेंगे तो यही वाला चलता आ रहा था। तो अगर उनको परिवर्तन करना होता तो वो आगे से बोलते कि हम इसमें परिवर्तन कर रहे हैं, है ना। अगर कुछ नहीं बोले हैं तो आप क्या समझिएगा, जब भी कोई प्रोसेस चल रहा है उसमें कोई कुछ नहीं बोला तो मतलब बाय डिफॉल्ट वही चलेगा।
यही मीनिंग निकलता है। लेकिन bpsc का कुछ ठीक नहीं है, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, तो उससे क्लियर कर लेना वाजिब है, इसलिए उनको ये लेटर दिया गया है, ये अच्छी बात है, ठीक है। दूसरा एंगल इसका, अगर उसके नेगेटिव में सोचते हैं तो ये भी सोच सकते हैं कि ये नियोजन के लिए था, तो शिक्षक भर्ती के लिए यानी कि राज्यकर्मी वाले प्रोसेस के लिए क्या वही मानेगा जो सीटेट के लिए मानेगा, मान्य है, तो फिर उस केसेस में गड़बड़ हो जाएगी। लेकिन यहां पर फिर एक पेच फंसेगा, क्योंकि जो बिहार टेट भी मान्य है और बिहार में जो सर्टिफिकेट का वितरण हुआ था, बिहार में जो मार्कशीट का वितरण हुआ था, वो इसी बेसिस पे हुआ था। तो अगर वो इसको चेंज करते हैं तो बिहार टेट और सीटेट वाले में फिर डिफरेंस भी हो जाएगा, तो वो कहीं ना कहीं फंसेगा। इसलिए अभी जो है उन्होंने इसमें कुछ भी क्लियर नहीं किया है कट ऑफ मार्क्स, और यहां पर ये जनरल कट ऑफ मार्क्स है, जिनको नहीं पता है देख लीजिए। अंतर यही किया था कि सीटेट इनको पचहत्तर पे नहीं बेरासी पे माना था, लेकिन बिहार में S C S T P H को पचहत्तर पे ही मान लिया गया था, और सीटेट फीमेल को, जनरल फीमेल को नब्बे पे पास मानता है, और लेकिन जनरल फीमेल को बिहार में बेरासी पे जो है नौकरी मिल जाती है। हालांकि इन सबको जिसको घेरा लगा हुआ है, जिसके बारे में बात हो रही है, उनको मार्कशीट ही मिलता है, सर्टिफिकेट नहीं मिलता है, फिर भी अप्लीकेबल हो जाता है। तो यहां पर ये तो अब क्लियर हो गया कि अप्लीकेबल हो गया, लेकिन अब यहां पर क्या होगा, वो चीज कमोबेश अगर देखिए कोई कुछ नहीं बोल रहा है तो नियम के अनुसार से इसको ही फॉलो होना चाहिए। बाकी अब जो bpsc है तो उनकी बात का कुछ ये नहीं है, इसलिए उनसे पूछना ठीक है। अगर वो उसमें कुछ चेंज करेगी तो उसका भी हम लोग को पता चल जाएगा। लेकिन फिलहाल के लिए मेरा यही मानना है कि जो भी आपका ये पूर्व पूर्ववत है, जब तक उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है तब तक हम लोग यही मान के चलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल के लिए कंफ्यूजन को क्लियर रखिए कि जो चलता आ रहा है अभी वही चलेगा, क्योंकि जब तक उसको चेंज नहीं किया जाएगा तो चेंज कैसे होगा, और चेंज करने की कोई बात कहीं नहीं है। बाकी बिहार जो है bpsc के जो चेयरमैन साहब की या जो भी सचिवालय से कुछ भी अपडेट आएगी तो वो भी हम आप लोग को बताएं, ठीक है। Thank you very much, all the best. उम्मीद करता हूं पढ़ाई चल रही होगी अच्छे से आपको। Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर भी फ्री में भी एजुकेशन हो रही है और फिजिक्स वाला ऐप पर भी नियुक्ति बैच में आपको बेहतरीन सिस्टमेटिक तैयारी हो रही है, टेस्ट सीरीज वगैरह सबके साथ, तो सब लोग उसको जुड़ते रहिएगा। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।